नवस्कार मैं हूँ आपके साथ रोहत देश के प्रधान मंत्री नरेंद्रमोदी अभी कुछ ही दिनों पहले मेरट गये थे जहां उन्होंने भव्वे खेल विस्विद्याले निर्माल के लिए सिलन्यास तो किया ही था साथ ही ये भी बताया था कि उनकी सरकार ने खिलारियों को चार सस्त्र भी दिये हैं कि खिलारियों के सामर्त को बढ़ाने के लिए हमारी सरकार ने अपने खिलारियों को चार सस्त्र दिये हैं कि खिलारियों को चाहिए संसादन खिलारियों को चाहिए ट्रेनिंग की आदूलिक सुविदा खिलारियों को चाहिए अंतर रास्तिय एक्स्पोजर खिलारियों को चाहिए चोयन में पारदर सिता हमारी सरकार ने बीते वर्षों में भारत के खिलारियों को ये चार सस्त्र जरूर मिले इसे सर्वोच्च प्राथ्विक्ता दी है जिस منज से P.M.ी.मोदी ने खिलारियों को दी जाने वाली सरकारी सुविदाओं का बखान कर रहे थे उस बंच पर सूबे के मुख्या योगी आदितनाद भी मौजूद थे जिन्होंने गाजियाबाद में अंतराष्टिय क्रिकट स्टेडियम बनाने के लिए साल 2019 में भूमि पूजन किया था राजधानी लखनव से डिजिटली इसे भूमि पूजन को किया गया था और इसे आज दो साल से जादा हो गए है मगर क्रिकट स्टेडियम के प्रोजेक्ट पर अभी तक हाथ नहीं लग सका है प्रोजेक्ट में हो रही इस देरी की वज़ा से अब तो गाजयबाद के रहने वाले मशुहूर क्रिकटर सुरेश रहना का भी सबर जवाब दे गया है यही वज़ा है कि उन्होंने अपने ग्रिह जिले में प्रस्तावित अंतर्राष्टे क्रिकट स्टेडियम के निर्माल में हो रही देरी को लिकर सीधे ट्वीटर पर ही सरकार से सवाल पूच लिया दरसल सीयम्योगी के मीडिया एडवाइजर शलम मरित्रिपाठी ने सोमार को एक ट्वीट में बताया था कि क्रिकट के छेतर में दिवरिया का नाम रोशन करने की कोशिस कर रहे नौजवान साथियों से भुजौली इस्थित प्रस्तावित स्टेडियम में आज मुलाकात हुई उनका उस्साहवर्धन क्या सभी के प्रियासों से या स्टेडियम दिवरिया में खिलारियों की फैक्टरी बन सकता है शुक्रामना है बीजेपी नेता श्रलममणी त्रिपाठी के इस ट्वीट को देखकर पूर्व क्रिकेटर सुरेश त्रैना को भी अपने जिला गाजयबाद में प्रस्तावित अंतर्राष्टे क्रिकेट स्टेडियम की याद आ गई और तुरंत उन्होंने एक ट्वीट कर बीजेपी नेता से पूछा गाजयबाद में कब होगा सर? मेक सेंस इस ट्वीट के जरिये सुरेश त्रैना ने गाजयबाद के क्रिकेट स्टेडियम निरमाल में हो रही देरी की ओर धान दिलाया जिस पर सीम योगी के मेडिया एडवाजर स्रलम मनित्रिपाठी को भी जवाब देना पड़ गया उन्होंने ट्वीट कर लिखा आपने कहा है तो पुर्जोर प्रयास होगा आप यूपी के गवरों हैं सुरेश त्रैना जी सलम मनित्रिपाठी के इस जवाब पर सुरेश त्रैना ने एक ओयल ट्वीट कर लिखा ये इस्थिती है 2015 में गाजयबाद ने अंतरराष्टे स्टेडियम के सपने देखे थे अभी भी सिर्फ जमीन ही जमीन दिखाई देती है किरपया राज सरकार संग्यान ने चुनाओी मौसम में सुरेश रहना ने गाजयबाद में अधूरे पड़े प्रोजक्ट का मुद्दा उठा कर एक तरह से योगी सरकार के सिस्टम पर करारा प्रहार किया है क्यूंकि योगी सरकार किसी भी प्रोजक्ट को समय से पूरा कराने के लिए ताल ठोकती रहती है लेकिर रैना के एक ट्विट ने सरकारी सिस्टम के धुलमुल रवय की पोल खोल कर रहती है गाजयबाद के स्टेडियम प्रोजेक्ट वे हो रही देरी पर अंतराश्टिय स्टेडियम के संयोजक और गाजयबाद क्रिकेट अस्योसेशन के निरेशक राकेश मिस्रा ने बताया स्टेडियम का निर्माड होता है तो सरकार और जीडियों को सत्तर से सो करोन रुपए का राजस्यों मिलेगा इस संबंध में जल्द ही समय लेकर मुक्मंत्री से समी मुद्दों पर बात होगी उमीद है कि जल्द ही स्टेडियम का निर्माड शुरू होगा आपको बता दें कि गाजयबाद के राजनगर एक्स्टेंसन में ही अंतरराष्टी अस्तर का क्रिकेट स्टेडियम बनाने की बात लंबे वक्त से चल रही है यहाँ पर इसका भुईम पूजन भी हो चुका है लेकिन अभी तक स्टेडियम का काम जमीन पर उतरता हुआ नहीं दिखाई दे रहा है सुरेश रहना भी गाजयबाद के ही रहने वाले हैं यही वज़ा है कि उन्होंने योगी सरकार को उनका वादा याद दिलाया है भारत के लिए लंबे वक्त तक क्रिकट खेलने वाले सुरेश रहना ने 226 वंडे मैच में 5,615 रन बनाए हैं जबकि 78 टीटोन टीम काबले खेलते वे उन्होंने 1,605 रन बनाए हैं सुरेश रहना ने 15 अगस्त 2020 को महेंदर सिंग धोनी के साथ ही अंतराष्टे क्रिकट को अलविदा कहा था हालांकि वा अभी IPL खेल रहे हैं और 2022 आक्षन में वो नजरे गडाय बैठे हैं कि कोई टीम उन पर बोली लगाए